Hello students, welcome to IGNOU Hindi classes. I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम BHIC 131, जिसका नाम भारत का इतिहास आरंभिक काल से 300 ईस्वी पूर्व तक है, आज हम इसी कोड के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखने वाले हैं, साथ ही में उसके आंसर्स भी देखेंगे। ठीक है, अभी जो आपके एग्ज़ाम्स चल रहे हैं, ये क्वेश्चंस आपके एग्ज़ाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप इन क्वेश्चंस को अच्छे से तैयार कर लेते हैं अपने एग्ज़ाम के लिए, तो आप अपने एग्ज़ाम में काफ़ी अच्छा स्कोर कर पाएंगे। एंड अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ऑन कर लें। ठीक है, तो अब हम अपनी वीडियो शुरू करते हैं। हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो है, जैन और बुद्ध साहित्य से आप क्या समझते हैं। ठीक है, तो आप इसका आंसर ये देख सकते हैं। आप इसका आंसर जो है वो खुद से पढ़ लेना, क्योंकि इतना टाइम नहीं है कि मैं आंसर्स भी आपको बताऊं, तो इसलिए आप इनके जो आंसर्स हैं वो खुद से पढ़ लेना। ठीक है, यहाँ पर जो है इसका आंसर ख़त्म होता है। ठीक, इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है, भारतीय इतिहास के संदर्भ में विदेशी यात्रियों ने क्या तर्क रखे। ठीक है, तो आप इसका आंसर ये देख सकते हैं, ये रहा इसका आंसर। ठीक है, और आप इन क्वेश्चंस को ना अपने एग्ज़ाम के लिए अच्छे से प्रिपेयर कर लेना। ये इसका आंसर है। ठीक है, इसके बाद यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत की भौगोलिक लक्षण तथा विशेषताओं का वर्णन कीजिए। तो आप ये इसका आंसर देख सकते हैं। ठीक है, ये रहा इसका आंसर। यहाँ पर जो है इसका आंसर ख़त्म होता है। ठीक, इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत में पूरा पाषाण तथा मध्य पाषाण संस्कृतियों का विवरण उनकी बस्तियों, औजारों तथा जीविका के तरीके के विशेष संदर्भ में दीजिए। ठीक है, तो ये क्वेश्चन है हमारा, आप इसका आंसर ये देख सकते हैं, ये रहा इसका आंसर। ठीक, आप इनको पढ़ लेना। ठीक है, यहाँ पर जो है इसका आंसर ख़त्म होता है। ठीक है, इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है, पश्चिमी, मध्य एवं पूर्वी भारत की ताम्र पाषाण संस्कृतियों की प्रमुख विशेषताएं क्या थी। ठीक है, तो आप इसका आंसर भी ये देख सकते हैं। ठीक, यहाँ पर जो है इसका आंसर ख़त्म होता है, ठीक है। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता में प्रचलित धर्म तथा धार्मिक रीतियों का विवरण दीजिए। तो ये रहा इसका आंसर, आप इसे भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर जो है इसका आंसर ख़त्म होता है, ठीक है। इसके बाद है हमारा गैस पेपर टू, ठीक है। तो इसका हम पहला क्वेश्चन देखते हैं। हमारा क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता की नगर योजना तथा स्थापत्य कला का विस्तार पूर्वक वर्णन कीजिए, ठीक है। तो आप इसका आंसर भी ये देख सकते हैं, ये रहा इसका आंसर, ठीक है। ठीक, यहाँ पर जो है इसका आंसर ख़त्म होता है, ठीक है। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है, तमिल साहित्य का वर्णन कीजिए, ठीक है। तो आप इसको भी देख सकते हैं, इसका आंसर आप पढ़ लेना, ठीक है। ये रहा इसका आंसर। यहाँ पर जो है इसका आंसर ख़त्म होता है, ठीक है। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है, सातवाहन संस्कृति के कला एवं स्थापत्य की वर्णन कीजिए, ठीक है। तो आप इसका आंसर भी देख सकते हैं, ठीक है। ये रहा इसका आंसर, ठीक है। यहाँ पर जो है इसका आंसर ख़त्म होता है, ठीक है। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है, सातवाहन राज्य की शासन व्यवस्था कैसी थी? तो आप इसका आंसर भी देख सकते हैं, ठीक। ये रहा इसका आंसर, ठीक है। यहाँ पर जो है इसका आंसर ख़त्म होता है। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है, मगध साम्राज्य का उदय, ठीक है। जो मगध साम्राज्य था उसके उदय के बारे में आपको बताना है इसमें, तो आप इसका आंसर भी देख सकते हैं, ये रहा इसका आंसर, ठीक है।
यहाँ पर जो है इसका आंसर ख़त्म होता है, ठीक है। इसके बाद हमारा तीसरा गेस पेपर है, ठीक है। तो इसका हमारा पहला क्वेश्चन है, बौद्ध धर्म का विकास और विस्तार किस प्रकार हुआ, ठीक है। तो आपको ये बताना है जो बौद्ध धर्म था उसका विकास और जो विस्तार था वो किस तरह से हुआ, ठीक है। तो आप इसका आंसर देख सकते हैं, इसे आप पढ़ लेना, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर जो है इसका आंसर ख़त्म होता है और आगे है हमारा अगला क्वेश्चन, प्राचीन भारत में जैन धर्म के विकास तथा विस्तार पर प्रकाश डालिए। अब जो जैन धर्म था उसके विकास के और विस्तार पर आपको बताना है कि उसका विकास और विस्तार किस तरह से हुआ, ठीक है। तो यहाँ पर जो है इसका आंसर ख़त्म होता है। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है, सोलह महाजनपदों का उचित विवरण दीजिए। जो महाजनपद हैं सोलह, उनके बारे में आपको बताना है, ठीक है। तो आप ये देख सकते हैं इसका आंसर, ठीक है, आप इन्हें पढ़ लेना। यहाँ पर जो है इसका आंसर ख़त्म होता है, ठीक है। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है, उत्तर वैदिक युग में साहित्यिक और पुरातात्विक स्रोत का क्या योगदान था, ठीक है। तो आप इसका आंसर भी ये देख सकते हैं, ये रहा इसका आंसर, ठीक है। यहाँ पर जो है इसका आंसर ख़त्म होता है, ठीक। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है, हड़प्पा निवासियों की सामाजिक विशेषताएं क्या थी, ठीक है। तो आप इसका आंसर भी देख सकते हैं, ये रहा इसका आंसर। यहाँ पर जो है इसका आंसर ख़त्म होता है, ठीक है। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है, मौर्य काल में अशोक की नीतियों का विवेचन कीजिए, ठीक है। तो आप इसका आंसर भी देख सकते हैं, ये रहा इसका आंसर, ठीक है।
यहाँ पर जो है इसका आंसर ख़त्म होता है, ठीक है। और यहाँ पर करते हैं हम अपनी वीडियो का एंड। तो इस सब्जेक्ट के जितने भी इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस थे साथ ही में उनके आंसर्स हमने देख लिए हैं, ठीक है। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करके बताना वीडियो कैसा लगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। और इसका जो पीडीएफ है वो आपको हमारे TELEGRAM CHANNEL पर मिल जाएगा, तो आप हमारे TELEGRAM CHANNEL को भी ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। और TELEGRAM CHANNEL का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, आप वहां से डायरेक्ट चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और पीडीएफ से आराम से जितने भी क्वेश्चंस और आंसर्स हैं उनको पढ़ सकते हैं खुद से, ठीक है। And all the best for your exams. Thanks for watching. Bye bye.